तो दोस्तों फाइनली आज इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के सदी के रियल मेगा स्टार, करोड़ों दिलों की धड़कन, बॉक्स ऑफिस की असली जान सलमान खान की आने वाली मच अवेटेड फिल्म टाइगर के पार्ट थर्ड का एक जबरदस्त टीजर जारी किया जा चुका है। आज हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इस बात की जानकारी के साथ कि भैया रिकॉर्ड्स की तबाही बॉक्स ऑफिस पर लेकर आएगा सलमान खान के लिए पूरा हिंदुस्तान। यानी कि भैया सलमान खान ने जो आज मैसेज दिया है अपने टाइगर वाले अवतार के माध्यम से, उसको देखने के बाद ये बात पूरा हिंदुस्तान कह रहा है कि भाई भाईजान आप आगे बढ़ो, हम आपके साथ खड़े रहेंगे सिनेमा घरों में। तो भाई कैसा है टाइगर के पार्ट थर्ड का ये मैसेज, चलिए समझने की कोशिश करते हैं इस मैसेज के ब्रेकडाउन के माध्यम से, यानी कि अब फाइनल रिव्यू के माध्यम से। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION में। तो दोस्तों टाइगर का मैसेज मैं ब्रेक करूं कि उससे पहले मैं आपको ये जानकारी देना चाहूंगा कि भैया सलमान खान की आने वाली इस फिल्म के मुख्य क्रू मेंबर्स कौन हैं जिन्होंने भैया इस फिल्म को इतना लाजवाब, शानदार, जबरदस्त और बेहतरीन बनाया है। तो दोस्तों ये बात तो आप लोग जानती हो कि भैया इस फिल्म के जो प्रोड्यूसर हैं उनका नाम है आदित्य चोपड़ा, जो कि भाई वाई आर एफ के कर्ता धर्ता भी हैं और भाई वाई आर एफ के स्पाई वर्ल्ड के स्पाई वर्ल्ड के भी क्रिएटर है मेरे भाई। उसके बाद भैया टाइगर के पार्ट थर्ड के इस बार जो डायरेक्टर हैं वो है मनीष शर्मा। Then उसके बाद भैया इस फिल्म के जो राइटर हैं वो खुद इस फिल्म के कर्ता धर्ता यानी कि भैया प्रोड्यूसर साहब यानी कि भैया आदित्य चोपड़ा है, जिन्होंने भैया इस फिल्म की कहानी को डेवलप किया है। उसके बाद भैया इस फिल्म के जो स्क्रीन प्ले राइटर हैं वो है श्रीधर राघवन। उसके बाद भैया इस फिल्म के जो डायलॉग राइटर हैं वो है नीलेश मिश्रा और जयदीप साहनी। और भैया इन लोगों के अलावे भी तीन लोगों का आउटपुट इस फिल्म के स्क्रिप्ट में मिला हुआ है मेरे भाई, यानी कि अली अब्बास जफर, कबीर और सिद्धार्थ आनंद जो है वो इस फिल्म के स्टोरी के मेंटोर हैं। तो भाई आप समझ लो कि जब ये कहानी तैयार की गई होगी और इन तीनों लोगों ने जब अपना दिमाग इस फिल्म की कहानी में लगाया होगा तो भैया इस फिल्म की कहानी कितनी जबरदस्त बनी होगी। तो दोस्तों ये तो बात हो गई इस फिल्म के राइटर डायरेक्टर्स की। अब चलिए हम लोग बात करते हैं भैया इस फिल्म के म्यूजिक डायरेक्टर की। तो भैया इस फिल्म के म्यूजिक को दिया है प्रीतम दा ने, यानी कि भैया प्रीतम दा हैं तो आप समझ ही लो कि मेलोडी के साथ में धमाकेदार म्यूजिक भी आपको सुनने को मिलेगा। तो दोस्तों ये तो बात हो गई इस फिल्म के म्यूजिक डायरेक्टर की। अब चलिए हम लोग बात कर लेते हैं कि भैया इस फिल्म में जो गाने हमें सुनने को मिलेंगे उन गानों को किन किन लोगों ने गाया है। तो भाई इन गानों को गाने वाले जो सिंगर हैं वो है जावेद अली, श्रीराम चंद्रा, जोनीता गांधी, निकिता गांधी, तुषार जोशी, अनुषा मणि, मीका सिंह, शाश्वत सिंह, सुखविंदर सिंह, यानी कि भैया इन सभी ने मिलकर इस फिल्म के गानों को गाया है। उसके बाद इस फिल्म के जो डी ओ पी हैं यानी कि भैया जो कैमरामैन है उनका नाम है शाहिल भारद्वाज, जिन्होंने भैया इस फिल्म के प्रमुख चंक को कंप्लीट किया है इंडिया में भी और अब्रॉड में भी। यानी कि भैया साहिल भारद्वाज ने इस फिल्म के रूस, ऑस्ट्रेलिया और टर्की वाले शेड्यूल को तो पूरा किया ही था, उसके साथ भैया इंडिया वाला जो इस फिल्म का शेड्यूल था उसको भैया इन्होंने अनय गोस्वामी के साथ मिलकर कंप्लीट किया है। यानी भैया दो डी ओ पी है इस फिल्म के, साहिल भारद्वाज और अनय गोस्वामी। तो दोस्तों ये तो बात हो गई इस फिल्म के सिनेमेटोग्राफर की। अब चलिए हम लोग बात करते हैं भैया कि इस फिल्म में इतने जबरदस्त जबरदस्त एक्शन हमें देखने को मिल रहे हैं, तो भैया ये एक्शन किन लोगों ने तैयार किए हैं मेरे भाई? तो भैया इस फिल्म में जो आप एक्शन देखने वाले हो उसके डिजाइनर कौन है? तो भाई वो है अभिराज मीनावाला। यानी कि भैया जितने भी एक्शन आप लोग इस फिल्म में देखोगे उसको सोचने वाले जो इंसान है भैया वो है अभिराज मीनावाला। उसके बाद भैया इस फिल्म के जो एक्शन डायरेक्टर हैं वो है मार्क स्क्रीजॉक, जिन्होंने भैया इस फिल्म के सभी प्रमुख एक्शन सीक्वेंस को कंप्लीट किया है मिलकर किसके साथ? तो भैया परवेज शेख और फ्रांज स्पिलहॉल्स के साथ में। तो भैया ये तो बात हो गई इस फिल्म के प्रमुख क्रू मेंबर्स की। अब चलिए हम लोग बात करते हैं भैया इस फिल्म के मुख्य कलाकारों की। तो दोस्तों इस फिल्म की कहानी इस बार तीन मुख्य किरदारों के इर्द गिर्द घूमती नजर आएगी, यानी कि भैया अविनाश सिंह राठौर यानी कि भैया हमारे टाइगर सलमान खान के इर्द गिर्द, उसके बाद भैया जोया खान यानी कि भैया कटरीना कैफ के इर्द गिर्द, और उसके बाद भैया इमरान हाशमी जो कि इस बार इस फिल्म में मुख्य विलेन के तौर पर नजर आने वाले हैं, लेकिन उनके किरदार का क्या नाम होगा अभी तक वो सारी चीजें इस फिल्म के मेकरों के द्वारा छुपा कर रखी गई है। यानी कि भैया बहुत सारी चीजें आगे चलकर आप लोगों के सामने रिवील किया जाएगा। इस बात की जानकारी आज जो मैसेज हम लोगों के सामने आया है भैया टाइगर के द्वारा, उसमें ये बात तो हमें समझ में आ गई है। तो दोस्तों इसके अलावा भी बहुत सारे कलाकार इस फिल्म में नजर आएंगे और वो जब लिस्ट हम लोगों के सामने प्रॉपर वे में आ जाएगी तो भैया वो जानकारी भी मैं आपको दे दूंगा कि इस फिल्म में और कौन कौन से कलाकार नजर आने वाले हैं। तो दोस्तों ये तो बात हो गई इस फिल्म के मुख्य कलाकारों की। अब चलिए हम लोग बात करते हैं भैया इस फिल्म की कहानी की, यानी कि भैया चलो हम लोग कहानी को क्रैक करने की कोशिश करते हैं कि भैया फिल्म की कहानी क्या है। तो दोस्तों इस बार टाइगर के सामने जो मिशन है वो मिशन ये है कि उनको अपने ऊपर लगे हुए कलंक को मिटाना है। पहले शॉट में ही हम लोग ये बात देखते हैं कि भैया सलमान खान जो है वो बहुत ही दुखी मन से अपना बैस, अपना I D card रखते हैं कैमरा के सामने और वहां पर एक कंप्यूटर रखा होता है जिसमें वो ये टाइपिंग करते हुए बातें लोगों को बता रहे होते हैं, यानी कि भैया वॉइस टाइपिंग वो कर रहे होते हैं जिसमें वो बात पूरी दुनिया को बता रहे हैं कि मेरा नाम अविनाश सिंह राठौर है, जिसे आप लोग टाइगर के नाम से जानते हो, जो कि भैया इंडिया का एक प्रमुख रॉ एजेंट है जिसने कई सारे कारनामे किए हैं अपने देश को बचाने के लिए। यानी कि भैया उसने लगातार बीस सालों तक निस्वार्थ भाव से अपने देश की सेवा की है। लेकिन भैया इतना सब कुछ करने के बाद भी उनको मिला क्या अंत में? सम्मान की जगह तिरस्कार। तो भाई यही बात वो पूरी दुनिया को बता रहे हैं और उसके साथ भैया वो मैसेज दे रहे हैं पूरी दुनिया को कि आज जब उनका बेटा उनके साथ है और उसके बेटे को भी ऐसा लगता है कि उनका पिता जो है वो देशद्रोही है, देश का गद्दार है, तो उनका पिता कौन है उसके बारे में उसको बताएगा कौन? तो भैया पूरा हिंदुस्तान उनके बेटे को ये बात बताएगा कि उनके पिता ने इस देश के लिए क्या किया था और उनको जो ये टैग दिया गया है, यानी कि भैया देशद्रोही का, देश के गद्दार का, वो टैग ये हिंदुस्तान ही हटाएगा उनके ऊपर से। यानी कि भैया इस मैसेज में हम लोगों ने ये बात देखी है कि भैया सलमान खान की बाकी दो फिल्मों के कुछ सीक्वेंस को दिखाते हुए एक बात हम लोगों से छुपाई गई है कि भाई जोया खान है कहाँ। यानी कि भैया जब आप लोगों ने ये मैसेज देखा होगा तो कहीं भी आपको कटरीना कैफ नजर नहीं आई होंगी। और भाई सलमान खान यानी कि भैया हमारे टाइगर जो है वो असहाय होकर भैया अपनी लड़ाई अकेले लड़ने के लिए आगे बढ़ चुके हैं। ये बात इस मैसेज में हमें देखने को मिल रही है। यानी कि भैया इस बार दुश्मन खेमे ने उनके खिलाफ ऐसे षड्यंत्र की रचना की है कि भैया जिसमें उलझकर सलमान खान को ये बात समझ ही में नहीं आ रहा है कि भैया वो कैसे इससे बाहर आए। यानी कि भैया सबसे पहले तो भैया दुश्मनों ने ये चाल चलकर उनके ऊपर भैया देशद्रोही का टैग लगवाया है और उनके खिलाफ ऐसा षड्यंत्र रच दिया है कि भाई इस बार उनके दुश्मन अपने देश के ही लोग हो गए हैं जिनकी जान बचाने के लिए टाइगर ने बीस साल तक भैया निस्वार्थ भाव से सेवा की थी देश की। तो दोस्तों वाकई में बहुत ही लाजवाब है टाइगर के पार्ट थर्ड का ये मैसेज। और भाई इस मैसेज को देखने के बाद आप लोगों को क्या लगता है, सलमान खान ने जो ये मुहिम छेड़ा है इसको देखने के बाद आपको ऐसा नहीं लगता है कि भैया उनके मुहिम के साथ भैया पूरा हिंदुस्तान खड़ा होगा और इस फिल्म को टॉप से अप ले जाएगा? अपने कमेंट के माध्यम से हमें जरूर बताइएगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाइएगा।